To be honest with you I have seen developers जिन जो कोड तो लिख लेते हैं, लेकिन जब उनको कोई प्रॉब्लम स्टेटमेंट दिया दिया जाए ना तो उनको उनके पास ये थियोरेटिकल नॉलेज नहीं होता, सो वो उसको अप्लाई नहीं कर पाते किसी प्रॉब्लम स्टेटमेंट को सॉल्व करने के लिए, ठीक है। अब हो सकता है आप इस वीडियो को स्किप करते हैं, it's totally fine because you think कि आपको आता है, it's which is absolutely fine, ठीक। Hello one, this is Asif Taj और welcome back to Bloc master course. और इस वीडियो में मैं बात करूंगा what is bloc and bloc से रिलेटेड कुछ कॉन्सेप्ट्स हैं, थियोरेटिकल कॉन्सेप्ट्स मैं आपको अभी समझाऊंगा और प्रैक्टिकली हम एग्जांपल्स में आपको इम्प्लीमेंट करके दिखाऊंगा, ठीक है। सो अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। इसके अलावा आप मेरा WhatsApp channel को भी WhatsApp channel पर ज्वाइन कर सकते हैं। सो लेट्स गेट स्टार्ट, ठीक है। ओके, सो हमें पता है कि Bloc क्या है। Bloc is a state management जिसके थ्रू हम states को मैनेज करते हैं, ठीक है। बट Bloc के साथ दो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट हैं, one is event and one state, ठीक है। सो इन दो कॉन्सेप्ट्स को अगर आप थियोरेटिकल समझ जाएं, जो मैं अभी आपको एग्जांपल के थ्रू और थ्योरी के थ्रू समझाऊंगा कि ये एक्चुअली ये करते क्या है, ठीक है, इनका पर्पस क्या है। अगर आप इसको समझ जाते हैं तो आगे जब हम कोड लिखेंगे ना तो आपको उस कोड की ज़्यादा बेटर अंडरस्टैंडिंग होगी कि what does what does this code do, ठीक है। सो होगा ये कि लेट्स अगर आपको थ्योरी नहीं आती ना, थ्योरी का आइडिया नहीं है कि थ्योरी काम किस तरह से करती है, तो जब मैं प्रैक्टिकल कोड कर रहा हूँ तो आपको उस टाइम पे बहुत सारी चीज़ों को समझ नहीं आएगी, ठीक है। सो आपको पता है bloc is state management जिसके थ्रू हम states को मैनेज करते हैं, ठीक है। और Bloc को यूज़ करने का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है, मैं सारे बेनिफिट्स आपको roadmap की वीडियो में बता चुका हूँ, लेकिन मैं आपको अगर रिवाइज़ कर दूँ कॉन्सेप्ट तो सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि it's it's is use for testability और स्केलेबिलिटी के लिए सबसे बेस्ट स्टेट मैनेजमेंट है, ठीक है। आप इजीली पूरी ऐप के अंदर टेस्ट लिख सकते हैं और आप, आपकी जो ऐप होती है वो स्केलेबल होती है अगर आप bloc patterns को यूज़ करते हैं, ठीक है। नाउ Bloc में दो चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, एक है events और एक है स्टेट, ठीक है। सो होता ये है कि यहाँ से आप events अपने Bloc को ऐड करते हैं, ठीक है, और ये Bloc आपको उसके ऊपर कुछ प्रोसेसिंग करके स्टेट आपको दे देता है, ठीक है। अब events क्या होते हैं? सो events बेसिकली आपके पास कुछ क्लासेस होती हैं, ठीक है, और उस क्लासेस में आपके पास events होते हैं। सो लेट्स से अब यहाँ पर देखें, अगर आप इस यूआई को देखें, ठीक है, यहाँ पर एक है ऐड बटन और एक है रिमूव बटन, ठीक है। अब जब मैं इस ऐड बटन पे क्लिक करूँगा ना तो यहाँ से एक इवेंट मैं अपने Bloc पे भेजूँगा, इस Bloc के ऊपर, ठीक है। इवेंट क्या है कि इंक्रीमेंट करो, ठीक है। देखिए इसको मैंने क्लिक किया तो ये इंक्रीमेंट होगा, ठीक है। सो जब मैं इस बटन के ऊपर क्लिक करूँगा ऐड, ठीक है, तो ये क्या करेगा, यहाँ पर देखें ये है ज़ीरो, ठीक है, ज़ीरो स्टेट अभी क्या है ज़ीरो, वेरिएबल लेट्स से वेरिएबल हमारे पास है काउंटर, काउंटर में हमारे पास वैल्यू स्टोर है ज़ीरो, ठीक है। सो स्टेट क्या हो गई ज़ीरो। अब यहाँ पर Bloc को यूज़ करते हुए मैंने ये एग्जांपल क्रिएट किया, तो अब मैं यहाँ से क्या कर रहा हूँ, मैं एक इवेंट पास कर रहा हूँ, ठीक है। events क्या है, बेसिकली हमारे पास क्लासेस हैं, ठीक है, सेपरेट डेटा क्लासेस हैं। सो हमने इवेंट के ऊपर एक एक इवेंट हमने क्रिएट किया, इन इंक्रीमेंट काउंटर। सो मैंने जब इस बटन के ऊपर क्लिक किया तो यहाँ मैंने Bloc को एक इवेंट पास किया इंक्रीमेंट काउंटर का। सो, Bloc में यहाँ पर मैंने लॉजिक लिख रखी है, ठीक है, bloc stand for business logic component. So यहाँ पर Bloc के अंदर मैंने लॉजिक लिख रखी है कि जब आपके पास इवेंट आए इंक्रीमेंट काउंटर का तो आपने उसके अगेंस्ट कुछ प्रोसेसिंग करनी है और प्रोसेसिंग करने के बाद यहाँ पर आपने उसको स्टेट नई स्टेट उसके लिए जनरेट कर देनी है, ठीक है। This is it's that much simple. अब आपको मैं इसका कोडिंग कोडिंग पार्ट दिखाता हूँ, ठीक है। यहाँ पर देखें ये है काउंटर Bloc, ठीक है, ये देखें ये है काउंटर events, ठीक है। अब यहाँ पर अगर आप events देखें तो events क्या है, ठीक है, ये देखें मैंने कहा था क्लास होती है, ठीक है। सो इस कोड को आपको समझने की ज़रूरत नहीं है, ये हम जाके जब हम एग्जांपल स्टार्ट करेंगे ना मैं आपको कोड तब समझाऊंगा। लेकिन आपके पास देखें काउंटर events है, ठीक है। काउंटर क्योंकि हम यहाँ पर हमने क्या किया इंक्रीमेंट इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट एक ऐप बना रखी है, ये देख रहे हैं, ठीक है। सो यहाँ पर हम इंक्रीमेंट करें और ये डिक्रीमेंट हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे पास एक इवेंट है काउंटर इवेंट, ठीक है, उसकी एक एब्स्ट्रैक्ट क्लास है, उसको हमने आगे फिर उसके दो events लिखे हैं, ठीक है, एक इंक्रीमेंट काउंटर एक डिक्रीमेंट काउंटर, ठीक है। सो अब क्या हो रहा है, जब हम इसके ऊपर क्लिक करते हैं, ठीक है, तो हम यहाँ पर कॉल करते हैं इंक्रीमेंट काउंटर, ठीक है, और और जब यहाँ से हम रिमूव पे क्लिक करते हैं तो हम दूसरा इवेंट कॉल करते हैं डिक्रीमेंट काउंटर। सो जब हम इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ से एक इवेंट कहाँ पे जाता है, Bloc के पास, ठीक है। तो उसके लिए हमने कहाँ पे लॉजिक लिखी हुई है, Bloc वाले सेक्शन में। ये देखें ये काउंटर का Bloc है, ठीक है, जो कि मैंने आपको यहाँ पर एग्जांपल के ये देखें ये यहाँ से इवेंट भेजा, ये हम आ गए Bloc में, ठीक है। events कौन से थे, इंक्रीमेंट काउंटर, ओके। अब स्टेट हमारे पास इनिशियली क्या थी वेरिएबल की, ज़ीरो। यहाँ से हमने इवेंट भेजा, यहाँ पर ये इंक्रीमेंट हुआ और यहाँ से आपके पास स्टेट आ गई, ठीक है, चेंज हो गई। नाउ अगर आप यहाँ पर आ जाएं, ठीक है, Bloc में आ जाएं, तो Bloc में ये देखो ये कोड आपको शायद समझना है, कोई बात नहीं, इसको समझने की ज़रूरत भी नहीं है, लेकिन आप देख लें कि ये Bloc वाला कोड है, ठीक है, जहाँ पर इंक्रीमेंट देखें ये इंक्रीमेंट इवेंट आया और यहाँ पर उसने कुछ प्रोसेस किया, ठीक है, और नई स्टेट आपके लिए जनरेट कर दी, state plus counter plus one, ठीक है, तो आपके लिए इंक्रीमेंट कर दिया, ओके। और इंक्रीमेंट करने के बाद आपके पास एक नई स्टेट यहाँ पर जनरेट कर दी, ठीक है। सो इसका फाइनल रिजल्ट आपके लिए स्टेट आ गई। So this is what blocks do. जितनी कॉम्प्लेक्स स्टेटमेंट्स होना उसमें Bloc का जो मेन पर्पस होता है वो आपके लिए ये वाली फंक्शनैलिटी काम कर रहा होता है, ठीक है। अब ये था सिंपल सा ओवरव्यू। अब मैंने एक और यहाँ पर आपके लिए इमेज बना रखी है, अब आप इसको देखें, ठीक है। यूआई होती है आपके पास, यूआई से आप यहाँ पर क्लिक करते हैं किसी बटन पे, बटन आपके लिए इवेंट Bloc को भेजता है। सो लेट्स से, ठीक है, अगेन वही एग्जांपल, यहाँ पर आप आ जाएं, देखें ये आपके पास यूआई है, ठीक है। सो यूआई यहाँ पर हमारे पास क्या है, add button, remove button. So UI के ऊपर आपने क्लिक किया, ठीक है, तो उसके अगेंस्ट हमने एक इवेंट Bloc को भेजा, ठीक है। सो Bloc ने क्या किया, यहाँ पर इंक्रीमेंट कर दिया, ठीक है। और इंक्रीमेंट करने के बाद नई स्टेट उसको क्या किया, प्लस करके हमें यूआई को वापस रिटर्न कर दी, ठीक है। अब states मैंने आपको नहीं दिखाई कोड में, अगर आप यहाँ पर आ जाएँ तो देखें काउंटर की states है, ठीक है। अब अगर जितना भी कोड है यहाँ पर आप देख लें, ये, अम, जो काउंटर events है, ठीक है, यहाँ पे कोई कोड नहीं हुआ, जस्ट ये इनके नेम्स हैं, ठीक है। कोड ऑफ कोर्स होगा बाद में, वो हम बाद की बातें देखेंगे, ठीक है। लेकिन काउंटर स्टेट में आप आ जाएँ तो हमने यहाँ पर काउंटर की एग्जांपल लिखी हुई थी, तो हमने एक वेरिएबल डिक्लेयर किया काउंटर का, ठीक है, और उसका फिर हमने कंस्ट्रक्टर क्रिएट किया और हमने उसको बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यू क्या रख दी, ट्वेंटी, उसकी स्टेट हमने क्या सेट कर दी, ज़ीरो, ठीक है। अब यहाँ पर उसकी स्टेट हमने क्या कर दी, सेट ज़ीरो। इस कोड को समझने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। लेकिन काउंटर में स्टेट क्या है, ज़ीरो, ठीक है। यहाँ से हमने इसको कंस्ट्रक्टर पास कर दिया और ये कॉपी, ये जो कॉपी विद मेथड है ना, ये बेसिकली यूज़ होते हैं एक क्लास का नया इंस्टेंस क्रिएट करने के लिए, ठीक है, या उसकी वैल्यू को चेंज करने के लिए, ठीक है। सो ये कॉपी विद इस पर्पज़ के लिए यूज़ होते हैं। तो हमने यहाँ से क्या किया, देखें इमिट स्टेट कॉपी विद और यहाँ से काउंटर को Bloc नहीं किया कि उसके ऊपर प्रोसेसिंग की और एक नई स्टेट आपके पास जनरेट कर दी और वो क्या होगा, काउंटर प्लस। तो अब हमारे पास लेट्स यहाँ पर अगर हम दोबारा जाएँ इस एग्जाम्पल में, ठीक है, यहाँ पर देखें आपके पास यू आई events आपने भेजा इंक्रीमेंट, यहाँ पर आपके पास इंक्रीमेंट में आ गया ऐड, ठीक है, वन हो गया, Bloc ने प्रोसेसिंग कर दी, नई स्टेट क्या जनरेट कर दी, वन, और वन आपके पास रिटर्न होके यहाँ पे यूआई में, यहाँ पे यूआई में आपके पास फ्रंट एंड पे शो हो गई, ठीक है। सो ये है theory और ये आपके पास उसकी practical example है, ठीक है। और यहाँ पर मैंने आपको कुछ आइडिया दे दिया है कि इस तरह से states नज़र आती हैं, देखें काउंटर states, ठीक है, इस तरह से events नज़र आते हैं, इस तरह से आपको जो Bloc है वो कुछ इस तरह से आपको नज़र आएगा। ये कोड आपको समझने की ज़रूरत फ़िलहाल नहीं है, फ़िलहाल आप फोकस करें कि ये जो मैं theory आपको समझा रहा हूँ वो आपको समझ आ जानी चाहिए, ठीक है। To be honest with you, I have seen developers जिन जो कोड तो लिख लेते हैं, लेकिन जब उनको कोई प्रॉब्लम स्टेटमेंट दिया, दिया जाए ना तो उनको उनके पास ये थियोरेटिकल नॉलेज नहीं होता, सो वो उसको अप्लाई नहीं कर पाते किसी प्रॉब्लम स्टेटमेंट को सॉल्व करने के लिए, ठीक है। अब हो सकता है आप इस वीडियो को स्किप करते हैं, it's totally fine because you think कि आपको आता है, it's which is absolutely fine, ठीक है। हो सकता है मैं अच्छी तरह से समझा भी ना सकूँ, लेकिन it's really important ये आपको theory क्लियर होनी चाहिए, ठीक है। सो स्टेट अगेन मैं यहाँ पर एक स्टेट की डेफिनेशन आपको बता दूँ तो states basically represent state, current state of the application, ठीक है। अगर आप यहाँ पर आ जाएँ अपने सिमुलेटर में तो यहाँ पर हमारी करंट स्टेट क्या है, वन, ठीक है। तो स्टेट जो है तो वो, वो इम्यूटेबल क्लासेस होती हैं, ठीक है। यहाँ पर देखें सारी वैल्यूज़ क्या हैं, फाइनल है, ठीक है, सो इम्यूटेबल है, ठीक है। सो यहाँ पर आपकी देखें states रिप्रेजेंट करती हैं किसको, आपकी स्टेट ऑफ एप्लीकेशन को। तो हमारी स्टेट इस टाइम क्या है, वन, इसको इंक्रीमेंट किया, स्टेट क्या हो गई टू, इसको रिमूव किया वन, रिमूव किया जीरो, रिमूव किया माइनस, ठीक है। सो यहाँ पर आपके पास एक नई स्टेट जनरेट होती है और वो वापस यूआई के पास चली जाती है, यहाँ पर यूआई के पास, ठीक है। और यूआई पे आपको देखें फ्रंट एंड पे शो हो जाता है, ठीक है। सो यहाँ ऐड पे क्लिक किया, ऐड इवेंट आया Bloc के पास, ओके, और यहाँ से इंक्रीमेंट हुआ, वापस यूआई के पास नई स्टेट चली गई और रिफ्रेश हमें यहाँ पे शो हो गई, ठीक है।
अगेन डिक्रीमेंट किया, यहाँ से एक इवेंट जनरेट हुआ डिक्रीमेंट काउंटर, यहाँ से डिक्रीमेंट हुआ और वापस यूआई पे स्टेट के पास चली गई, ठीक है, और जीरो शो हो गया, ठीक है। सो ये था यार थियरी और ये बहुत इंपॉर्टेंट था कि आपको समझ आनी चाहिए, ठीक है। सो आई होप आपको वीडियो पसंद आई। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। इसके अलावा मेरा यूट्यूब चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पर सॉरी इसके अलावा मेरा WhatsApp channel ज्वाइन कर सकते हैं, Instagram, linkedin पर मुझे फॉलो कर सकते हैं। Thank you so much for watching this and I will see you in the next one.